नमस्कार, स्वतंत्रता दिवस के अफसर पे सभी देशवासियों को, सभी दिल्ली वासियों को बहुत बहुत धे सारी दिल से शुब कामना हैं। हमारा देश 1947 में आजाद हुआ था, आजी के दिन, 15 अगस्त को। हर साल हम लोग 15 अगस्त को उन सब लोगों को याद करते हैं, जिन लोगों ने देश को आजाद कराने के लिए खुब त्याक किया था, तपस्या की थी, अपनी जान के कुर्बानी दी थी। सुभाष चंद्रबोस, भगत सिंग, अश्वाकुल्दा खान, चंद्रशेख हराजाद, नजाने कितने लोगों ने अपने देश को आजाद कराने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी। बाबा साब अमबेटकर, महात्मा गांधी, सरदार पडेल, नजाने कितने लोगों ने अपना पूरा जीवन, पूरा जीवन में त्याक किया, तपस्या की, अपना केरियर बर्बाद कर दिया और देश को आजाद कराने के लिए अपनी जवानी में लग गए। देश आजाद होने के बाद 1947 से लेके आज तक, पिछले 73 साल में, इस आजादी को बरकरार रखने के लिए भी बहुत लोगों ने कुर्बानी दिया है। आज भी बॉडर के उपर नजाने कितने सैनिक अपनी जान कुर्बान करके हम लोगों को सरक्षित रखे हुए हैं। आज जब आप खुली हवा में सांस लेते हैं, आजादी के साथ सडकों पे टहलते हैं, आजादी के साथ ये जीवन व्यतीत कर रहे हैं, हमें एहसास भी नहीं होता कि कितने सैनिक बॉडर के उपर अपनी जान कुर्बान करके हमें ये आजादी बख्षते हैं। कुछ दिन पहले आपने सुनाओगा चाइना के बॉर्डर के उपर हमारे 20 सैनिक चाइना के साथ दो दो हाथ करते वे शहीद हो गए आज का दिन उन सब लोगों को भी याद करने का दिन है जिन लोगों ने पिछले 73 साल में इस आजादी को बरकरार रखने के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी उन्हें याद कीजिए उनके परिवार ने कितनी बड़ी कुर्बानी दी उन्हें याद कीजिए और इस आजादी को बरकरार रखने में हमें भी अपना योगदान देना है एक तरफ जहां ये सैनिक देश के बॉर्डर के उपर अपनी जान कुर्बान करके हमें आजादी बक्षे हुए हैं हमारा भी फर्स बनता है कि हम देश की प्रगती में अपना योगदान दें वो लोग बॉर्डर के उपर हमारी आजादी बरकरार रखने के लिए अपनी जान कुर्बान कर रहे हैं हमें देश के अंदर रहके हर नागरिक को एक तरफ उनकी कुर्बानी को याद करना है उनकी कुर्बानी को सलाम करना है और अपना अपना योगदान देना है आज 15 अगस्त के दिन अगर हम केवल अप्चारिक रूप से 15 अगस्त मना कर अपने अपने घर चले जाएंगे तो ये ठीक नहीं होगा हमें भी अपनी तरफ से देश को आगे बढ़ाने के लिए अपना योगदान देना है तो मैं आज आप लोगों से तीन चीज़ों की दर्खवास्त करता हूँ पहली चीज आज हम प्रण ले सकते हैं कि हम अपने जीवन में कभी कोई भ्रष्टाचार नहीं करेंगे ना रिश्वत देंगे ना रिश्वत लेंगे प्रश्टाचार करना, रिश्वत लेना, रिश्वत देना, देश के साथ गद्दारी है भारत माता के साथ गद्दारी है उन सब सैनिकों के साथ गद्दारी है जो देश के बौडर के उपर अपनी जान कुर्बान करते है उन सब लोगों के साथ गद्दारी है जिन लोगों ने अपने देश को आजाद कराने के लिए अपनी जान कुर्बान की भगत सिंग के साथ कुर गदारी है, चंदर शेखर आजाद के साथ गदारी है, सुभाष चंदर बोस के साथ गदारी है तो एक तो हमें ये प्रण लेना चाहिए कि हम नारिश्वत देंगे और नारिश्वत लेंगे दूसरा, प्रदूशन, हमें ये प्रण लेना चाहिए कि हम ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे जल या वायू का प्रदूशन होगा अगर आज हम अपनी भधरती को प्रदूशित करते हैं अगर आज हम अपने जल को प्रदूशित करते हैं हम अपनी वायू को प्रदूशित करते हैं ना केवल हम अपनी अपने देशवासियों की जान के साथ खेल रहे हैं बलकि आने वाले generations आने वाली पीडियों की भी जान को हम दाओं पे लगा रहे हैं तो दूसरा हमें ऐसा कोई काम नहीं करना जिससे हम जल, वायू या पृत्वी को प्रदूशित करें और तीसरा काम हम कर सकते हैं कि अपने देश को साफ सुथरा रखना है मैं कई बार यह सोचता हूँ कि जब हम सड़क पर निकलते हैं दो मिनिट नहीं सोचते कुछ खाया और सड़क के ओपर कुछ भी फैंक दिया यह सड़क भी तो अपनी है जितनी पब्लिक प्लेसेज हैं, पब्लिक प्लेसेज के ओपर अपने घर में नहीं फैंकेंगे अपने ड्राइंग रूम में नहीं फैकेंगे लेकिन सड़क पे निकल के तुरंट कुछ न कुछ फैक देंगे तो हमें अपने देश को साफ सुत्रा रखना है ये तीन चीजें हमें याद करनी है तीन चीजों का आज 15 अगस्त को हमें परंड लेना है तब ही हम ये सोच सकते हैं कि हम उन लोगों के कुर्बानी को सच्चे तरीके से याद कर रहे हैं जिन लोगों ने हमें आज़ादी दिलाई और जिन लोगों ने हमें आज देश को आज़ाद रखने में अपनी कुर्बानी कर रहे हैं एक बात और आपके साथ मैं आज सुतंतरता दिवस के उपर करना चाहता हूँ पूरा देश और पूरी दुनिया इस टाइम महमारी से जूज रही है पूरे देश के अंदर करोना फैला हुआ है पूरी दुनिया के अंदर करोना फैला हुआ है ऐसे समय कहते हैं कि मानव जाती के इतिहास में इतनी बड़ी महमारी कभी नहीं आई इतनी बड़ी विपदा मानव जाती के इतिहास में कभी नहीं आई 1918 में स्पैनिश फ्लू आया था वो भी काफी बड़ा था लेकिन बताते हैं कि करोना की ये महमारी उससे भी कहीं ज्यादा बढ़ी है सब लोग जूज रहें इससे, कहीं लोगों की मौत हो चुपी है ऐसे में मुझे दिल्ली के लोगों के उपर गर्व है ऐसे में मुझे मेरे दिल्ली वासियों के उपर गर्व है कि दिल्ली के लोगों ने अपनी सूजबूज से, अनुशासन से, मेहनत से हम सब दिल्ली वासियों ने मिलके करोना पे कुछ-कुछ कंट्रोल कर लिया मैं यह नहीं कहूंगा पूरी तरह से कंट्रोल हो गया है क्योंकि यह ऐसी महामारी है जिसका किसी को कुछ नहीं पता कि अकल क्या रूप धारन कर लेगी अभी फिलहाल सिती कंट्रोल में है दिल्ली के अंदर आज हम दिल्ली में सौ टेस्ट करते हैं तो दो महीने पहले 35 लोग बिमार निकलते थे उसमें आज सौ टेस्ट करते हैं तो छे लोग बिमार निकलते हैं आज दिल्ली के अंदर करोना से होने वली मौतों की संख्या में भारी कमी आई है दो महीने पहले जहां रोज सौ से जादा मौत हो रही थी आज दिल्ली के अंदर 20 से भी कम मौत हो रही है इसको भी कम करना है, इसको जीरो लाना है एक भी मौत नहीं होनी चाहिए करोना की वज़े से उस दिशा में भी सब लोग लगे हुए लेकिन काफी कमी आई है आज दिल्ली में 90 प्रतिशत से जादा लोग जो करोना से संक्रमित हुए थे वो ठीक होके घर जा चुके है केवल साथ प्रतिशत लोग बिमार बचे हैं उनका भी लाज चल रहा है, भगवान करेगा, वो भी जल्दी स्वस्त होंगे तो दिल्ली में हम सब लोगों ने मिलके दिल्ली के 2 करोड लोगों ने मिलके कई स्टेप्स उठाए सबसे एहम स्टेप था कि हम लोगों ने टेस्टिंग खूब कर दी गली-गली के अंदर हमने टेस्टिंग की सुविधा दे दी कि जिसको टेस्ट कराना है वो टेस्ट करा सकता है और टेस्ट कराने के बाद अगर कोई बिमार था, अगर उसको थोड़े से लक्षन थे, माइड लक्षन थे, एसिम्टोमेटिक था, उसका घर पे इलाज किया, उसको ऑक्सिमेटर घर पे पहुंचा दिया, उसका घर पे इलाज किया और अगर उसमें सीजियर लक्षन थे, जादा बिमार था, जादा तकलीफ थी, उसके लिए अस्पताल में बेड्स का इंतिजाम कर दिया, खूब बेड्स का इंतिजाम कर दिया, आज हमारे सारे बेड्स खाली बड़े हुए, तो ये तीन-चार कदम बड़े-बड़े हम धारन कर चुका है, 60,000 से जादा केस डेली आरहे हैं, 1000 से जादा मौतें डेली हो रही हैं, मुझे भबिहत चिंता होती है सोचके, इसे भी हम सब लोगों को मिलके, एक साथ मिलके, इकटे होके, एक देश की तरह, करोना के संकट का सामना करना है, सभी सरकारیں अच्छा काम कर कर रही हैं सभी राज्य सरकार हैं अच्छा काम कर रही हैं केंदर सरकार बहुत अच्छा काम कर रही हैं मैं चुकि दिल्ली के अंदर हम सब ने मिलके इस पे काबू पाया मुझे लगता है कि अगर दो-तिन कदम और उठाये जाएं जो काम चल रहे हैं वो अच्छे काम चल रह सीलेंडर अगर पहुचा दिये जाएं तो अगर हर गाउं के अंदर दो हर्गाय होता है तो उसे डिस्ट्रिक्ट में हॉस्पिटल मिले जाएगा ऐसा करने से हर गाउं के अंदर करोना को नियंतरन करने के लिए गाउं में सुविधा तयार हो जाएगी और एस्पतालों के अंदर उपर प्रेशर कम पड़ेगा मुझे लगता है ये तीन चार चीजें करने से काफी करोना को मैनेज करने में मदद मिलेगी ये समय एक दूसरे की बुराई करने का नहीं है ये समय किसी भी सरकार की बुराई करने का नहीं है ये समय एक दूसरे से लड़ने का नहीं है ये समय सब लोगों को मिल के करोना से लड़ने का है, सब लोग मिल के करोना से लड़ेंगे तक करोना हारेगा, आपस में लड़ेंगे तक करोना जीत जाएगा हम हार जाएंगे, आईए आज हम सब लोग मिल के प्रन लेते हैं, कि हम सब लोग एक देश की तरह, एक राश्टर क की तरह इकट्थे होके करोना का मुकाबला करेंगे और देश को करोना से सुरक्षत रखेंगे जैहन।